गेंगेस्टर संदीप गाड़ोली की गल्फ्रेंड मॉडल दिव्या पहुजा की हत्या मामले में गरफतार तीन आरोपियों को पुलिस ने अदालत में पेश किया जहां अदालत ने उन्हें पांस दिन के रिमान पर पुलिस को सौप दिया है वहीं पुलिस को आरोपियों की BMW गाड़ी पटियाला में मिल गई है जिसकी जांच की जा रही है जबकि दिव्या के लास को ठिकाने लगाने वाले दो आरोपी अभी तक फरार है हलाकि अभी तक पुलिस को दिव्या पहुजा की लास नहीं मिली है पुलिस अब गाड़ी को अनलॉक कर जाचने में जुटी है कि लास गाड़ी में ही है या फिर आरोपियों ने कहीं और ठिकाने लगाने के बाद गाड़ी को पटियाला में छोड़ा है वहीं पुलिस को मर्डर केश में तीन CCTV फुटेज और मिली है दरसल गुडगावा के होटल सिटी पॉइंट में मौडल दिव्या पहुजा की गोली मार कर हत्या कर दी गई वहीं लास को लगजरी गाड़ी में डाल कर ठिकाने लगा दिया गया पुलिस ने मामले में दिव्या की बहन नेना पॉजा की सिकायत पर हत्या का केश दच कर मुख्य आरोपी होटल मालिक अभीजी सही तीन को ग्रफतार कर लिया है जिनकी पहचान हिसार के 56 वर्षी अभीजी सिंग नेपाल मूल के 28 साल के हेमराज वे पस्चिम मंगाल के 23 वर्षी और प्रकास के रूप में हुई है जिनको अदालत में पेश करने के बाद 5 दिन के रिमान पर लिया जाएका अभी तक की पूस्तास में जो डिस्क्लोज हुआ है पता चला है उसके अनुसार अभीजी तोर जो दिविया है पिछले करीब धाई-तीन महिने से एक दूसरे के संपर्क में थे और वो एक तरीके से रिलेसेंशिप में आ गए और इसी दोरान दिविया ने पता चला है कि कुछ केमरे सूट आउट किये वीडियो सूट आउट किये केमरे की साथा से और उसके बाद उसको पैसे मागने लगी कुछ पैसे उसने दिये भी हैं जैसा कि बताया है अलाकि इन चीजों की कुष्टी अभी पास दिन का रिमांड लिया गया है उस दुरान की जाएगा किसी लड़की की लास होटल सिटी पॉइंट जो की बस्टेंड के पास है वहाँ है इसी सुचना पर पुलिस तक पहुंची और जब वहाँ पर होटल के तलासी ली गई और जो कैमरे देखे गए उससे पता लगा कि एक लड़की की लास को वहाँ से डिस्प्लेस किया गया तीन लोगों दवारा और उसको फिर बीम डबलू गाड़ी में डाला गया और जो बेसिकली होटल का मालिक है मिस्टर अबीजीद और उसके दोस्ट जो करमचारी ये साथी करमचारी जो रेस्टोरेंट में काम करते थे हेमराज और उन प्रिकास उन इन तीनों लोगों को गिर